समिती के कुल सयोजक राकेश पंत ने कहा कि प्रतिनिधी मंडल स्थानिय विधायक से मिला था तब उन्होंने समिती को आश्वस्त किया था कि अगली कैबिनेट बैठेक में इस मुद्दे को उठाया जाएगा ताकि सोलन को नगर निगम बनाये जाने का रास्ता साफ हो सके उन्होंने कहा कि इस आश्वस्त के बाद आज तक कई बैठके हो चुकी है लेकिन स्थानिय मंत्री आज तक इस पर कोई काम नहीं कर पाए उन्होंने ये भी कहा कि मुख्य मंत्री के समक्ष भी समिती ने इस मुद्दे को उठाया था और उनके द्वारा भी हामी भरी गई श्री शांडिल जी से भी मिले थे और उस दिन उन्होंने अशूर किया था कि अगली कबिनेट की वैठक में इसको नगर निगम बना दिया जाएगा उसके बाद करीब आठ से जादा कबिनेट की वैठक हो चुकी है और इस इशू को कहीं उठाया नहीं गया नगर निगम संगर समीती ऐसा मानती है कि मंत्री जी का इस मामले में बड़ा नकारात्मक रवया रहा है और किसी भी जन प्रतिनीजी से विकास के मामले में इतना नकारात्र जो उनका रवया है उसको स्विकार नहीं किया जा सकता संगर समिती इसकी कठोर भर्सना करती है